हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका EAD POLYTECHNIC CLASSES channel में। सभी स्टूडेंट्स लाइव आ जाएं, सभी क्लास को शेयर करें, सभी क्लास को शेयर करें अपने सभी ग्रुप्स में। यहाँ पर electrical material, electrical and electronics engineering material हम देखने वाले हैं, जो आपका ट्रिपल ई एम सब्जेक्ट है। सभी लोग लाइव आ जाएं। ट्रिपल ई एम सब्जेक्ट जो आपका ये है थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों के लिए, ELECTRICAL ENGINEERING वालों के लिए। जी जी जी, यस हनी बडोला जी। सभी स्टूडेंट क्लास को शेयर कीजिएगा जितना हो सके। हम यहाँ पर electrical and electronics engineering materials आपका ये सब्जेक्ट हम देख रहे थे। इसमें हमने काफ़ी क्वेश्चंस आपके कवर कर लिए थे प्रीवियस ईयर एग्जाम के बेस, बेस पे, है ना। प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में जो आपके पेपर आए, प्रीवियस ईयर पेपर में जो क्वेश्चंस आए हैं उसके आधार पर हमने काफ़ी सवाल सॉल्व किए थे। हमारा जो इस क्लास का पैटर्न है, जो बच्चे शुरू से ही जुड़े होंगे हमारे साथ, जो बच्चे स्टार्टिंग से ही जुड़े होंगे उन्हें पता है कि हम किस तरह से classes को कर रहे हैं। जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में सवाल आए हुए हैं उन सभी को हम सॉल्व करते जा रहे हैं एक एक करके, है ना। जो बच्चे नए हैं उनके लिए, उनके लिए है कि प्रीवियस ईयर वाले जितने भी क्वेश्चंस थे उन्हीं को हम एक एक करके सॉल्व करे जा रहे हैं। आपके आने वाले जो एग्जाम हैं उनमें भी मैक्सिमम उन्हीं सवालों के आने के चांसेस हैं, पूरे पूरे उन्हीं सवालों के पूरे पूरे आने के चांसेस हैं, राइट। काफ़ी क्वेश्चन हमने कवर कर लिए थे। जिन बच्चों ने, जो बच्चे पहले से ही जुड़े हमारे साथ उन्होंने तो देखी ही होगी, और जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां पर आपको पुरानी classes भी मिल जाएंगी, राइट। सभी बच्चे शेयर करें सेशन को। जो बच्चे नए जुड़ेंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपके जितने भी सेमेस्टर एग्जाम हैं थर्ड सेमेस्टर के, उनकी classes प्रॉपर चल रही हैं सभी सब्जेक्ट्स की। साथ ही फिफ्थ सेमेस्टर के भी एग्जाम की आपकी classes चल रही हैं, राइट। तो अपने सीनियर्स को भी, फिफ्थ सेमेस्टर वालों को भी आप ये शेयर कीजिएगा पूरा चैनल, राइट।
चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए थर्ड सेमेस्टर वाले सब बच्चों के लिए ये सब्जेक्ट है electrical and electronics engineering material. ठीक है, ELECTRICAL इंजीनियरिंग के साथ ही ELECTRICAL इंजीनियरिंग के इंडस्ट्रियल कंट्रोल वाली ब्रांच जो है उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है, उनके पास उनके पास भी ये पूछा जाता है, राइट। तो हम पिछली क्लास में जो बच्चे रहे होंगे उन्हें पता होगा हम क्या देख रहे थे पिछली क्लास में। पिछली क्लास से हम इंसुलेटिंग मटेरियल्स के बारे में पढ़ रहे थे। तो पिछली classes में हमने क्या देखा था, इंसुलेटिंग मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं, है ना, उनके गुण क्या क्या होते हैं। प्रॉपर्टी का मतलब जमीन जायदाद नहीं, उनके गुण, है ना। पिछली क्लासों में हम देख रहे थे कि इनके गुण क्या क्या होते हैं, ELECTRICAL जो इंसुलेटिंग मटेरियल हैं यानी कि विद्युत रोधी जो पदार्थ हैं उनके गुण क्या क्या हैं, है ना। तो इसी को हम आगे बढ़ाएंगे, इसी क्रम को बढ़ाते हुए हम आगे चलते हैं। अब देखो, हमने पिछली क्लास में देखा था कि हमारे जो इंसुलेटिंग मटेरियल होते हैं वो थर्मली भी बटे होते हैं, है ना। थर्मली यानी कि उनके टेम्परेचर के आधार पर भी उनको बांटा जाता है। टेम्परेचर के आधार पर मतलब कि वो कितना टेम्परेचर उनका झेलने की सामर्थ्य है, यानी कि कितने टेम्परेचर तक वो अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी को बनाए रखते हैं। उसके ऊपर अगर टेम्परेचर बढ़ा दिया जाए तो वो अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी को खो देते हैं। क्यों? क्योंकि इंसुलेटर में इंसुलेटर में क्या होता है, इंसुलेटर में टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, जिसे कि अल्फा से भी डिनोट करते हैं, वो क्या होता है, नेगेटिव, है ना, नेगेटिव होता है वो। नेगेटिव का मतलब कि टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ इंसुलेटर इंसुलेशन रेजिस्टेंस घटता है, है ना। टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ इंसुलेशन रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है। इंसुलेशन रेजिस्टेंस डिक्रीज होने से क्या होगा कि उसके इंसुलेशन की प्रॉपर्टी घट जाएगी। हमें इंसुलेशन चाहिए क्यों? इंसुलेट चाहिए इंसुलेशन प्रोवाइड कराने के लिए, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को रोकने के लिए। अगर हम इलेक्ट्रिसिटी को रोक ही नहीं पाएंगे, अगर वो उसकी प्रॉपर्टी खो देगा तो उसका फायदा क्या होगा, है ना। तो जो टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर के बेस पर भी इंसुलेटिंग मटेरियल्स को अलग अलग से डिवाइड किया गया है। हमारे जो पास हैं बहुत सारे इंसुलेटिंग मटेरियल हैं। Good evening Mukesh Pal ji, good evening. सभी बच्चे क्लास को शेयर कीजिएगा आपके सभी दोस्तों के साथ। हाँ, चलो अब क्या होता है, इंसुलेटिंग मटेरियल को उनकी टेम्परेचर के आधार पर भी डिवाइड किया जाता है। टेम्परेचर के आधार पर क्या है, टेम्परेचर को बढ़ाने पर उनकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी घटती जाती है, है ना। ज़्यादा टेम्परेचर में क्या होगा, इंसुलेशन की प्रॉपर्टी घट जाएगी। प्रॉपर्टीज क्या क्या है, insulation resistance, dielectric strength, dielectric constant, mechanical strength, ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये घट जाती हैं, राइट। तो सभी मटेरियल्स को, इंसुलेटिंग मटेरियल को टेम्परेचर के आधार पर वर्गीकृत किया गया, वर्गीकृत किया गया है। थर्मल रूप से थर्मल रूप से इंसुलेटर को अधिकतम कार्य तापमान के आधार पर सात प्रकार या सात वर्गों में विभाजित किया गया है, ठीक है। कितने वर्गों में? सात वर्गों में विभाजित किया गया है। कैसे? अधिकतम तापमान क्या उनकी रेंज है, ठीक है। इस तापमान के ऊपर क्या होगा, उनकी प्रॉपर्टी खत्म होने लगेगी, धीरे धीरे खत्म होने लगेगी। तो इस तापमान से ऊपर क्या होगा, इनकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी होने लगेगी। इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज में क्या क्या आता है, एक तो इंसुलेशन रेजिस्टेंस आता है, डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आता है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आता है, डाइलेक्ट्रिक लॉस आते हैं, मैकेनिकल स्ट्रेंथ आता है। ये सब हमने पिछली क्लास में दिया था, देखा था। तो वो प्रॉपर्टीज घटने लगती हैं। अब देखो ये कैसे डिवाइड है, सात सात से, ठीक है। कौन कौन सी, class Y, A, E, B, F, H, C. इनको याद करने हर किसी का क्या है, अपना एक मैक्सिमम टेम्परेचर है, मैक्सिमम वर्किंग टेम्परेचर है। इसके ऊपर अगर इसको टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, इससे ऊपर टेम्परेचर में अगर ये काम करेगा तो क्या होगा, इसकी इंसुलेशन प्रॉपर्टी घट जाएगी। जैसे कि जैसे कि हमारी वाइंडिंग्स है मोटर्स के अंदर, मोटर्स के अंदर क्या होती है, वाइंडिंग होती है, ठीक है। तो वो वाइंडिंग क्या होती है, ऊपर से इंसुलेटेड होती है, उनके ऊपर इनेमल कोटिंग होती है, उनके ऊपर इंसुलेटर की परत चढ़ी होती है। अब वाइंडिंग को जब हमने जैसे जैसे वाइंडिंग में जब करंट डेवलप होगा, जब उस पर करंट डेवलप होगा तो क्या होगा, आई स्क्वायर आर लॉसेज होंगे। करंट डेवलप होगा, आई स्क्वायर आर लॉसेज होंगे। इससे क्या होगा, हीट जनरेट होगी, इस पावर लॉस से हीट जनरेट होगी, यानी कि आई स्क्वायर आर टी, यानी कि क्या, हीट जनरेट हुई। हीट का मतलब उष्मा है ना, तापमान बढ़ा उसका वाइंडिंग का। जब तापमान बढ़ेगा वाइंडिंग का तो क्या होगा, इंसुलेशन जो उसके ऊपर है उसका भी तो तापमान बढ़ेगा, इंसुलेशन का भी तापमान बढ़ेगा। अगर मान लो एक मोटर घूम रही थी और उसके इंसुलेशन के तापमान का जो जो उसके ऊपर इंसुलेशन लगा था उसका मैक्सिमम वर्किंग टेम्परेचर 50 डिग्री है, राइट, 50 डिग्री उसका मैक्सिमम वर्किंग टेम्परेचर है। अब मान लो अगर आई स्क्वायर आर लॉसेस बहुत ज्यादा हो गए मशीन में और इससे ऊपर इस टेम, इस टेम्परेचर से ऊपर क्या हुआ, गर्म हो गई हमारी कॉइल, तो क्या होगा, जो इंसुलेशन होगा वो क्या होगा, अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खो देगा। जब वो अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खो देगा तो उसका इंसुलेटिंग रेजिस्टेंस घट जाएगा, जिससे क्या होगा, हमारे कंडक्टर के बीच में करंट फ्लो होने लगेगा। जो कंडक्टर अलग अलग कॉइल होंगी उनके बीच में करंट फ्लो होने लगेगा, जिससे क्या होगा, कॉइल डैमेज हो जाएगी, राइट। तो क्या होता है, अधिकतम टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ाने पर इंसुलेशन की प्रॉपर्टी खो जाएगी। अब देखो इसको कैसे याद रख सकते हो, आपकी क्या क्या क्लास हैं और उनका टेम्परेचर क्या क्या है, राइट। तो इसके एक शॉर्ट ट्रिक है याद रखने की, राइट। जो बच्चे एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, गवर्नमेंट एग्जाम, कॉम्पिटेटिव एग्जाम, इनकी तैयारी करते हैं डिप्लोमा होने के बाद, ना, जॉब के लिए जब जाते हैं तो वो बच्चे शॉर्ट ट्रिक बनाते हैं, हर चीज़ की शॉर्ट ट्रिक बनाते हैं याद करने के लिए, ठीक है। तो इसकी भी एक शॉर्ट ट्रिक है, जैसे कि आप सभी ELECTRICAL के हो तो इस तरह से याद कर सकते हो आप इसको, यू You are electric boy, है ना, कुछ ना कुछ तो याद करना है। फिर क्या आ गई, और एच, इस तरह से याद कर लो आप इसको, है ना। इसका Y U R electric boy four H, ठीक है। तो कौन कौन सी क्लास होगी, Y A E B F H C, इस तरह से ये क्लास याद हो जाएगी आपको, Y A E B F H C. तो ये शॉर्ट ट्रिक है याद रखने की, है ना। सात classes क्या क्या हैं इसको याद रखने की ये शॉर्ट ट्रिक है। अगर आपके एग्जाम में सवाल आ गया, ये कई बार आया भी है आपके बहुत सारे, जब मैं देख रहा था प्रीवियस ईयर एग्जाम के आपके जो पेपर थे उनको देख रहा था, तो बहुत सारे पेपरों में ये बार ये बात पूछी भी गई थी कि जो हमारे इंसुलेटर हैं उनको टेम्परेचर के आधार पर किस तरह से वर्गीकृत किया गया है। इस तरह से आपके एग्जाम में सवाल आया था और इस बार भी आ सकता है। तो इस तरह से इसको याद रखना पड़ेगा आपको कि सात classes में डिवाइड है, ठीक है। सात classes कौन कौन सी हैं, Y A E B F S C. उसको याद रखने की ट्रिक क्या हो गई, ये हो गई, ठीक है। इनका पहला पहला उठा देना, ये शॉर्ट ट्रिक होगी याद रखने की, ठीक। अब जो वाई क्लास है उसका मैक्सिमम वर्केबल टेम्परेचर है कितना, 90 डिग्री। उसका कितना है, 90 डिग्री, यानी 90 डिग्री से ऊपर क्या होगा, ये अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खो देगा। Good evening, good evening Rajneesh Kumar ji, good evening, ठीक है। 90 डिग्री से ऊपर, 90 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर अगर ये टेम्परेचर इनका जाएगा इंसुलेटिंग मटेरियल का, तो अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खो देंगे, यानी कि इंसुलेशन रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, ठीक है। जो जो इनका डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होगा वो कम हो जाएगा, राइट। अब ये कौन कौन से मटेरियल है, कॉटन, कॉटन है, पीवीसी है, ठीक है, वोल्कनाइज्ड रबर है, पेपर है, सिल्क है। ये मटेरियल क्या है, इनकी जो टेम्परेचर झेलने की जो शक्ति है वो कम है, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, क्लास ए, इसका मैक्सिमम वर्केबल टेम्परेचर कितना है, 105 डिग्री, यानी 90 से 15 डिग्री, कितना, 15 डिग्री प्लस हो गया। अगर पहला याद है और 15 डिग्री आप प्लस करते जा रहे हो तो आपको और भी याद हो जाएंगे, ठीक है। 15 डिग्री प्लस हुआ, फिर यहां से आया 15 डिग्री यहां पर प्लस हुआ, राइट, 20 पहुंच गया, ठीक है। अब यहां पर 10 डिग्री प्लस है, ठीक है, यहां पर कितना हो गया, यहां पे फिर से 15 डिग्री हो गया, है ना। इस तरह से आपको इसकी क्लास भी याद हो जाएगी कि इनका टेम्परेचर कितना कितना है, क्योंकि 15-15 का गैप आ रहा है, ठीक है। एक जगह पे 10 का आया, फिर 15 का आ गया, है ना। इस तरह से आपको याद हो जाएगा। अगर आपको पहले वाले का याद है, वाई का याद है, ए मत लेना, ठीक है। कहीं आप लिखने लगो कि क्लास ए सबसे पहले आया और उसका टेम्परेचर 90 डिग्री, हमेशा याद रखना सबसे पहले कौन सा है, वाई, ठीक है। सबसे पहले वाई है और उसका मैक्सिमम टेम्परेचर कितना है, 90। सबसे कम किसका है, वाई का, ठीक है।
इसको याद रखने के लिए इस स्टेटमेंट को आप याद कर लो। ये शॉर्ट ट्रिक हो गई। जैसे ईट पर नाच याद करते हैं ना इलेक्ट्रॉन टॉमसन है ना, प्रोटॉन रदरफोर्ड, इस तरह से जैसे याद करते हो तो वही एक ट्रिक है इसकी, शॉर्ट ट्रिक बस। कि कौन कौन सी क्लास है उसको याद करने की ये शॉर्ट ट्रिक है, लिख लो, है ना। उसको याद करने की ये शॉर्ट ट्रिक है, सभी को दिख रहा होगा, उसको लिख लो, अपने नोट्स में लिख लो। ये शॉर्ट ट्रिक है, you are electric boy for S C, ठीक है। यू सबसे पहले आएगा और उसका मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो कम होगा, ठीक। उसके बाद फिर 15 डिग्री प्लस किया और हम कहाँ चले गए, ए में, क्लास ए में। उसका मैक्सिमम वर्केबल टेम्परेचर कितना है, 105 डिग्री है। अब इसमें मटेरियल कौन कौन से आते हैं, जो ऊपर वाले मटेरियल है ना उन्हीं को तेल में भिगा देना है, ठीक है। इंसुलेटिंग तेल में भिगाकर उन्हीं को लिख देना है, ठीक है। तो क्या लिखा वहां पर, पेपर। पेपर कौन सा, इम्प्रेग्नेट, इम्प्रेग्नेटेड। इम्प्रेग्नेटेड का मतलब होता है कि भिगाया हुआ, ठीक है, इंसुलेटिंग ऑयल में भिगाया हुआ पेपर, ठीक है। और इमर्स, इमर्स्ड इन ऑयल, यानी कि ऑयल में भिगाया हुआ, ठीक है। रेजिन्स आ जाते हैं इसमें, या फिर सिल्क हो गया भिगाया हुआ, या फिर कॉटन हो गया भिगाया हुआ, है ना, तेल में भिगाया हुआ, तो ये उसमें आ जाते हैं कौन से, क्लास ए में। उसके बाद आ जाता है क्लास ई, ठीक है। क्लास ई का मैक्सिमम वर्केबल टेम्परेचर कितना है, 120 डिग्री, यानी कि इससे 15 डिग्री और, ठीक, 15-15 डिग्री का गैप आ रहा है ना, याद रखना इस चीज को, ठीक है। 15 डिग्री का गैप आ रहा है। फिर कौन सा आ गया, इसमें क्या क्या मटेरियल है, एक तो ग्लास टेप और इनेमल, ठीक है। ग्लास आ गया, ग्लास यानी कि कांच, ठीक है। टेप आ गया, टेप कौन सा, जो कॉटन टेप होते हैं ना, कॉटन टेप। फिर इनेमल, इनेमल कोटिंग जो रहती है हमारे कंडक्टर्स के ऊपर, ठीक है। इनेमल कोटिंग बहुत थिन होती है, बहुत पतली होती है, फिर भी उसका इंसुलेशन रेजिस्टेंस बहुत अधिक होता है, ठीक है। इनेमल आ गया, इनेमल कुछ नहीं है, कोटिंग है, ठीक है। जिस तरह से इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं ना, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, उसी तरह से ये भी है, ठीक है, कोटिंग होती है। फिर कौन सा आ जाता है, क्लास बी, ठीक है। क्लास बी का वर्केबल टेम्परेचर कितना है, 130 डिग्री, इससे 10 डिग्री ज्यादा, ठीक है, प्लस 10 डिग्री, राइट। फिर प्लस 10 डिग्री से फिर 15 डिग्री, तो याद रखना 15 15 स्टार्टिंग में है, फिर 10 डिग्री प्लस हो रहा है, फिर 15 डिग्री प्लस हो रहा है, इस तरह से आपको याद हो जाएगा, ठीक है। फिर कौन सा है, क्लास एफ। एक दो बार आप इसकी प्रैक्टिस करोगे ना शॉर्ट ट्रिक के साथ, आपको याद हो जाएगा। शॉर्ट ट्रिक के साथ एक दो बार अगर आपने प्रैक्टिस कर ली कि क्लास ए की कितनी है, क्लास बी की कितनी है, क्लास सी का मैक्सिमम वर्केबल टेम्परेचर कितना है, तो आपको ये याद हो जाएगा, ठीक है। फिर क्लास एफ आ जाता है, उसका कितना है, 15 डिग्री, एक सौ पचपन डिग्री, यानी कि 130 में 15 डिग्री प्लस कर दिया और इसका कितना हो गया, 155 डिग्री हो गया। माइका, इसमें क्या क्या आ जाता है, माइका, एस्बेस्टॉस, ठीक है, ग्लास, ठीक है, एटसेट्रा, इस तरह से अलग अलग भी आ जाता है, ठीक। इसके बाद कौन सा आ जाता है? क्लास एच। क्लास एच का वर्केबल टेम्परेचर मैक्सिमम कितना है? 180 डिग्री। अब यहाँ पर क्या हुआ, कितना डिग्री प्लस हो गया? 25 डिग्री, है ना, 155 से 25 डिग्री। अब क्योंकि ये लास्ट का है तो आपको याद रहेगा, स्टार्टिंग का 90, लास्ट का 90 का डबल 180, ठीक है, इस तरह से याद रखना। पहला का 90, जो लास्ट में आने वाला है वो 180, ठीक, 90 का डबल, ठीक। उसमें कौन कौन सा आ गए? वार्निश्ड ग्लास, अब ग्लास को भी वार्निश कर दिया, फाइबर, ठीक है, bonded material with silicon resins, ठीक है, सिलिकॉन रेजिन्स के साथ, ठीक। उसके बाद क्या आ जाता है? क्लास सी, सबसे लास्ट वाली कौन सी है? क्लास सी। क्लास सी का कितना होगा? 180 से ऊपर, ठीक है, जो 180 मैक्सिमम डिग्री जो था उससे ऊपर जो भी जाएगा वो क्लास सी में होगा, ठीक। तो इसको याद करने का बहुत आसान तरीका है ये। सबसे आसान तरीका क्या है कि सबसे पहले class Y A E B F H C, उसको आप यहाँ से याद कर लो शॉर्ट ट्रिक से, ठीक। तो शॉर्ट ट्रिक से याद कर लो, वाई का याद रखना 90 और सबसे लास्ट वाले सी जो सी है उसका कितना 180 से ऊपर, ठीक है, 90 और 180 से, राइट। तो सभी को समझ आ रहा होगा, सभी को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा, ठीक है। इन मटेरियल्स को याद कर लेना कि इसमें कौन कौन से मटेरियल हैं, ठीक है। तो जैसे ये माइका है, अब आप कहोगे कि यहाँ पर भी माइका है, यहाँ पर भी माइका है, ठीक है, यानी कि लेकिन क्या है कि किसी मटेरियल के लिए क्या होगा, कोई एक सिंपल मटेरियल है, है ना, तो उसके लिए मैक्सिमम टेम्परेचर, वर्किंग टेम्परेचर ऐसे होगा कि 120 डिग्री टू 150 डिग्री, यानी कि इतने से इतना कर सकता है। माइका भी अलग अलग तरह के होते हैं ना, अलग अलग तरह के माइका होते हैं, इतने से इतना कर सकता है, तो वो दोनों में आ जा रहा है, है ना। तो वो वो भी ध्यान रखना आप कि किस कौन सा पदार्थ दोनों में आ जा रहा है, ठीक है। जैसे माइका इसमें भी आ जा रहा है, बी में भी और एफ में भी आ जा रहा है, ठीक। तो याद रखना, यहाँ पर देखो एस एफ सिक्स की कितना है, 180 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर। एस एफ सिक्स हमारे सर्किट ब्रेकर में भी यूज होता है ना। एस एफ सिक्स क्या है, एक गैस है, उसका कितना है, 180 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो, ओके। चलो अब देखते हैं, अब हमने क्या क्या देख लिया था कि इंसुलेटिंग मटेरियल की प्रॉपर्टीज क्या क्या है, वो हमने पिछली क्लास में देख ली थी। जिन बच्चों ने नहीं देखी होगी वो पिछली क्लास में जाना चैनल की प्लेलिस्ट में, और वहाँ पर सारी classes अवेलेबल हैं। साथ ही हमारे Telegram channel पे, Telegram channel पे सभी classes की पीडीएफ भी उपलब्ध है, ठीक है। तो आप वहाँ जाकर Telegram चैनल्स में।
बिल्कुल बिल्कुल। कार्तिक गौतम जी, चौदह को है। हाँ अभी पता चल गया था हमें। चौदह को आपके एग्ज़ाम जो है पीछे शिफ्ट हो गए हैं काफ़ी, है ना? आपके एग्ज़ाम पीछे काफ़ी शिफ्ट हो गए हैं। हो जाएगा, सभी हो जाएगा, ठीक है? सभी कवर हो जाएगा, टेंशन ना लो। जितना हो जा रहा है उसको तो ढंग से कर लो। जितना कवर हो जा रहा है उसको ढंग से कर लो, ठीक है? सभी हो जाएगा। एडी का दीवाना, प्रणाम प्रणाम। खुश रहो, पढ़ते रहो, ठीक। अब जो हमने क्या देख लिया था पिछली क्लास में, पिछली क्लास में हमने देख लिए थे प्रॉपर्टीज़ देख ली थी। अब जिनकी प्रॉपर्टीज़ देखी हमने, जिन इंसुलेटिंग मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ देखी, उनके बारे में भी तो देख लें, है ना? उन अलग अलग मटेरियल्स के बारे में भी देख लें। तो ये इस चैप्टर से सबसे ज़्यादा सवाल आता है, इस चैप्टर से सबसे ज़्यादा परसेंटेज आती है आपके जो पेपर बनता है ना, इस चैप्टर से सबसे ज़्यादा परसेंटेज बनती है कि insulating materials and their properties, मतलब अलग अलग इंसुलेटिंग मटेरियल्स क्या हैं और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, क्योंकि इंसुलेटिंग मटेरियल बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कंडक्टिंग मटेरियल से भी ज़्यादा है इंसुलेटिंग मटेरियल, राइट। अब देखो, गिव द एप्लीकेशन, आपके पिछले जो सेमेस्टर एग्जाम में आया था वो आया था कि माइका की एप्लीकेशन, माइका प्रोडक्ट्स के प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं, ये पूछा गया था। What are the properties of plastic material, ठीक है, प्लास्टिक मटेरियल क्या है, ये भी इंसुलेटर है, ठीक है। साथ में क्या पूछा था, थर्मोप्लास्टिक पूछा था, और क्या पूछा था, रबड़ पूछा था, है ना। तो इन सबको हम एक एक करके तो देख लेंगे और साथ ही कुछ एक्स्ट्रा सवाल भी देख लेंगे, जैसे कि सिरेमिक भी पूछा जा सकता है आपसे, है ना, सिरेमिक पूछा जा सकता है, सिरेमिक पूछा जा सकता है, और साथ ही क्या बैकेलाइट के बारे में पूछा जा सकता है, है ना, रेजिन्स के बारे में पूछा जा सकता है। तो इनको भी देख लेंगे। ये तो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, इनको तो सॉल्व करेंगे ही करेंगे, साथ के साथ अलग अलग इन सब इनको भी देख लेंगे जिनके आने के पूरे पूरे चांसेस है। इस वाले चैप्टर से सबसे ज्यादा सवाल आते हैं, राइट। पर आपके सवाल जो एग्जाम में सवाल आते हैं ना, वो इस तरह से आते हैं कि तीन सवाल रहेंगे एक साथ, इन तीनों में से दो ही अटेम्प्ट करने होंगे, या ऊपर के दो या नीचे के दो या फिर बीच के दो, ना, या ऊपर के दो या फिर लास्ट वाले दो, इस तरह से अटेम्प्ट करने दो। तो ये तीनों एक ही उससे सब्जेक्ट से रहते हैं ज़्यादातर। मैक्सिमम क्या होता है कि तीनों एक ही सब्जेक्ट से सवाल होंगे ना, एक ही सब्जेक्ट से मतलब एक ही चैप्टर से सवाल होंगे, तो आसान रहता है थोड़ा करने को। चलो अब इस सवाल को देख लेते हैं, जो ये सवाल हैं इन सवालों को देख लेते हैं एक एक करके। क्लास को शेयर करो और जो आपको मौका मिला है एग्जाम के पीछे जाने से, एग्जाम डेट के पीछे जाने से एक मौका मिला है आपको कि आप और अच्छी तैयारी करो और अच्छे से पढ़ो, है ना, एक मौका और मिला है। ये नहीं कि आप मस्ती कर रहे हो, घूम रहे हो, फिर रहे हो, इधर कर रहे हो, है ना।
आपको एक मौका मिला है, उसको यूटिलाइज करो। अगर आपका एग्ज़ाम थोड़ा पीछे गया है तो एक चांस मिला है आपको कि आप और अच्छा तैयारी कर सको और अच्छा अपने एग्ज़ाम में परफॉर्म करो, ठीक है। पास तो सभी हो जाते हैं, पास तो हो जाते हैं, लेकिन जो बच्चे अच्छी परसेंटेज ला पाते हैं उनके लिए क्या होता है, अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती है, यानी उनके लिए रास्ते ज़्यादा खुल जाते हैं, ठीक है। कई बार क्या, कई एग्जाम्स ऐसे होते हैं जो गवर्नमेंट जॉब के लिए एग्जाम्स होते हैं, जैसे कि पावर ग्रिड होता है, तो पावर ग्रिड कितना माँगता है, मैक्सिमम 75, मिनिमम 75%, यानी कि मिनिमम 75% होनी चाहिए आपकी डिप्लोमा में, तभी आप उसके एग्जाम में बैठ सकते हो, ठीक है। तो इसी तरह बहुत सारे, जैसे आपने कई कंपनियाँ भी आती होंगी, अगर पुराने आपके सीनियर्स कहीं पे जो प्लेसमेंट पाए होंगे तो वो आपको बताएँगे कि पुरानी जो कंपनियाँ आती हैं, जैसे कंपनियाँ आती हैं आपके अपने कॉलेज में प्लेसमेंट के लिए, तो वो भी परसेंटेज मांगती हैं कि भाई साठ परसेंट से, साठ परसेंट से नीचे वाले बच्चे हमारे इंटरव्यू में ना बैठे, साठ परसेंट से नीचे वाले बच्चे हमारे इंटरव्यू में ना बैठे, या फिर जिस बच्चे की बैक लगी हो, जिस बच्चे की बैक लगी हो वो भी ना बैठे, इस तरह के भी आते हैं। तो पास तो ऑलमोस्ट सभी हो जाते हैं, लेकिन परसेंटेज बनाना एक बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, है ना। तो परसेंटेज बनाने के लिए क्या होगा, आपको पढ़ना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक। इससे ज़्यादा रास्ते खुल जाएँगे करियर को बनाने के। यार करियर तो हर कोई बना लेता है, कोई ना कोई कुछ ना कुछ तो करेगा ही भाई, चाहे पकौड़े तले लेकिन कुछ ना कुछ तो करेगा ही। भाई जीवन तो, जीवन तो चलाना ही है, तो कमाना ही है, पेट तो भरना ही है, चाहे पकौड़े तल ले, करेगा तो हर कोई कुछ ना कुछ। पर कोशिश करो कि अच्छी परसेंटेज लाओ तो अच्छे रास्ते आपके लिए खुल जाएँगे, राइट, अच्छे रास्ते खुल जाएँगे। चलो अब देख लेते हैं, आपका जो सवाल आया था माइका के बारे में पूछा गया था। माइका यानी अभ्रक, ठीक है। माइका को क्या बोलते हैं, अभ्रक। तो माइका क्या है, माइका एक नेचुरल पदार्थ है, ठीक है, नेचुरल खनिज पदार्थ है। जैसे कि, जैसे कि हमारा संगमरमर है ना, संगमरमर क्या होता है, नेचुरल होता है, हम जमीन से निकालते हैं, ठीक है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं जो जमीन से निकाले जाते हैं, ठीक है, तो जमीन से निकाले जाते हैं। ये जो माइका होता है अभ्रक, इसको जमीन से निकाला जाता है, यानी कि धरती से निकाला जाता है। ये क्या होता है, ये भी मिट्टी की, मिट्टी की फॉर्म में होता है, मिट्टी मतलब सिलिकॉन, ठीक है, सिलिकॉन की फॉर्म में होता है ये सिलिकॉन, और इसके साथ और मटेरियल्स भी ऐड होते हैं। जैसे मिट्टी होता है नॉर्मल सिलिकॉन रहता है, लेकिन इसमें क्या होता है, सिलिकॉन के साथ साथ और मटेरियल भी ऐड होते हैं, है ना। तो ये, ये क्या जमीन से निकाली जाता है। तो जमीन में किन किन परतों में होता है, जमीन में हमारी अलग अलग परतें होती है ना, अलग अलग लेयर्स होती हैं, पढ़ा होगा सभी ने, अलग अलग लेयर्स होती हैं, ठीक। तो उन लेयर्स में से निकाला जाता है, जैसे कि इनको कहाँ से निकाला जाता है, जैसे आग्नेय चट्टानें होती हैं, रूपांतरित चट्टानें होती हैं, ठीक है, इस तरह से अलग अलग प्लेट होती हैं।
उन प्लेटों से इनको निकाला जाता है। तो जो हमारा माइका होता है वो कहाँ मिलता है? आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों के बीच में मिलता है, ठीक है। ये किस फॉर्म में होता है? ये मिट्टी की फॉर्म में होता है, ठीक है, मिट्टी की फॉर्म में होता है, मिट्टी की फॉर्म में होता है या फिर चट्टानों की फॉर्म में होता है। चट्टानें भी तो मिट्टी की ही होती हैं, है ना। अब जो संगमरमर है वो भी तो मिट्टी से ही बना है, एक तरह की मिट्टी से बना है वो। इस तरह से मिलती है, जिस तरह से संगमरमर मिलता है उसी तरह से अभ्रक भी मिलता है। लेकिन अभ्रक के अंदर क्या होता है, ये थोड़ा लचीला होता है, राइट, थोड़ा लचीला होता है, मतलब थोड़ा सा इलास्टिक होता है, ये थोड़ा सा इलास्टिक टाइप का होता है। मतलब ऐसा भी नहीं कि इसको खींचेंगे तो खींच जाएगा, इतना भी नहीं खींचेगा, लेकिन इसके अंदर थोड़ी बहुत इलास्टिक सी प्रॉपर्टी होती है। मतलब ये एक तरह से ब्रिटल नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं कि भंगुर नहीं होता है ज्यादा, थोड़ी सी इलास्टिक इलास्टिक जैसी प्रॉपर्टी होती है, है ना। होता ये मिट्टी है, होती है चट्टानी है, लेकिन इसमें इलास्टिक की प्रॉपर्टी होती है, इलास्टिक की प्रॉपर्टी होती है। इलास्टिक मतलब लोचदार, लचीलापन इसके अंदर थोड़ा होता है, लचीलापन इसके अंदर थोड़ा होता है, ठीक है। माइका एक अकार्बनिक खनिज है, अकार्बनिक खनिज है। इसकी संरचना किसके, किससे बनती है? एक तो सिलिका, सिलिकेट से, एल्युमिनियम मिला होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीज होता है, ठीक है, पानी वाटर होता है, लोहा आयरन होता है, ठीक है। तो ये चीजें भी इसमें होती हैं, ठीक। मैक्सिमम जो पार्ट रहता है वो किसका रहता है? सिलिकॉन का। सिलिकॉन का मैक्सिमम पार्ट रहता है 80% से ऊपर, 80% से ज्यादा सिलिकॉन रहता है, बाकी चीजें अलग-अलग रेशियो में रहती हैं, ठीक। और ये किसके अंदर? जमीन के अंदर पाया जाता है, किसमें? नेचुरली पाया जाता है, खनिज होता है, ये खनिज होता है, ठीक। अलग-अलग अभ्रक क्रिस्टल आसानी से अत्यंत पतली लोचदार इलास्टिक प्लेटों में विभाजित हो सकते हैं। अब जो ये प्लेटें होती हैं, जब जो ये चट्टानें मिलती हैं, इन चट्टानों को क्या अलग-अलग हम पतली पतली चट्टानों में भी तोड़ सकते हैं, है ना। आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे, गूगल पे आप अभ्रक डाल के सर्च करना, है ना, इस क्लास के बाद माइका सर्च करना आप गूगल में, तो आपको दिख जाएगा कि ये क्या है, है ना। माइका कुछ नहीं है, चट्टानों जैसा ही है, जमीन के अंदर से निकलता है, ठीक। कौन सी चट्टानों से? आग्नेय चट्टानों से और रूपांतरित चट्टानों से, ठीक, आम रूप से मिलता है, ठीक। यह प्राकृतिक विद्युत रोधी है। अब इसमें क्या है, यह है तो चट्टान, लेकिन इसके साथ साथ एक प्रॉपर्टी है किस चीज की? विद्युत, ये नेचुरल विद्युत रोधी है, नेचुरल इंसुलेटर पदार्थ है, ठीक है, नेचुरल इंसुलेटर पदार्थ की सर्वश्रेष्ठ विद्युत रोधी है, ठीक है। नेचुरली मिलने वाला ये सबसे ज्यादा विद्युत रोधी पदार्थ है, ठीक। अरे सबसे ज्यादा कहाँ मिलता है? भारत में। सबसे ज्यादा कहाँ मिलता है? इंडिया में, ठीक है। और कंट्रीज में भी मिलता है, यूएसए, ब्राजील, ठीक है, साउथ अफ्रीका, और जगह भी मिलता है, लेकिन भारत में सबसे ज्यादा मिलता है। 80% लगभग 80% कहाँ मिलता है? भारत में मिलता है, ठीक है। विश्व के सर्वोत्तम सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला माइका भंडारों का दावेदार है, या फिर कह लो कि सबसे ज्यादा जो माइका मिलता है वो कहाँ मिलता है? भारत में मिलता है, ठीक है। अब क्या है कि माइका भी अलग-अलग तरह के होती हैं, ठीक है, माइका भी अलग-अलग तरह की होती हैं, हर जगह एक जैसी चट्टानें नहीं होती, हर जगह अलग-अलग तरह की चट्टानें होती हैं। कुछ चट्टानों को हम कुछ कार्यों के लिए यूज करते हैं, कुछ अलग एप्लीकेशन के लिए यूज करते हैं, कुछ माइका की चट्टानों को हम अलग एप्लीकेशन के लिए यूज करते हैं, है ना। अलग-अलग तरह के माइका मिलते हैं, ठीक।
हम जो विद्युत उपयोगिता है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी में हम जो मेनली यूज़ करते हैं वो कौन कौन से? दो प्रकार की माइका यूज़ करते हैं। कौन सी? मस्कोविटा ना, मस्कोविटा कह लो, या फिर हिंदी में आपकी बुक में लिखा हुआ था मस्कोवाइट, ठीक है, मस्कोवाइट माइका, ठीक। साथ ही दूसरी कौन सी? फ्लोगोपाइट, ठीक है, फ्लोगोपाइट माइका, ठीक है। ये दोनों माइका की जो फॉर्म है ये इलेक्ट्रिसिटी में, ELECTRICAL में इंजीनियरिंग में पढ़ने के लिए इनको जरूरी है, क्योंकि इनकी जो प्रॉपर्टी है इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी वो बाकी के मुकाबले अच्छी है, बाकी माइका के जो प्रकार हैं उनके मुकाबले ये अच्छी है, ठीक है। इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी जो है इनकी बाकी माइका के जो प्रकार हैं उनके मुकाबले अच्छी है। तो आपको सिर्फ ये दो पढ़नी है, राइट। आपके एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो आपको जब ये सब लिखने के बाद सिर्फ दो प्रकार की माइका को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। दो प्रकार की माइका कौन कौन सी है उनके बारे में हम देख लेते हैं। एक तो कौन सी है, मस्कोवाइट या फिर मस्कोविटा, मस्कोवाइट, ठीक है, मस्कोवाइट माइका। अब मस्कोवाइट और मस्कोवाइट और कौन सी, फ्लोगोपाइट, ठीक है। मस्कोवाइट और फ्लोगोपाइट में डिफरेंस है अलग अलग, ठीक है। है तो दोनों माइका, लेकिन इनकी जो प्रॉपर्टीज है थोड़ा बहुत डिफरेंस है, ठीक है। मस्कोवाइट अभ्रक का मूल रासायनिक संगठन, अब इसका मूल रासायनिक संगठन क्या है, अच्छा होगा कि अगर आप जब एक्सप्लेन करो एग्जाम में तो ये फॉर्मूला जरूर लिखना, ये फॉर्मूला जरूर लिखना, ठीक है। इस फॉर्मूले को याद कर लेना। का केमिकल स्ट्रक्चर है, केमिकल फॉर्मूला है ये K H two A L three S I O two का थ्राइस, ठीक है। के क्या हो गया, पोटेशियम हो गया, ये हाइड्रोजन हो गया, या एल्यूमिनियम हो गया, या सिलिकॉन हो गया, या ऑक्सीजन हो गया, ठीक है। तो इस मटेरियल, इस वाले में क्या मिलता है, पोटेशियम, हाइड्रोजन, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और ऑक्सीजन। अब दूसरे वाले में देखो, जो दूसरे वाला है फ्लोगोफाइट, इसमें और उसमें वही डिफरेंस है, ठीक है। इसका जो केमिकल कंपोजिशन है उसमें क्या है, इसमें एक एक्स्ट्रा मटेरियल है, कौन सा, मैग्नीशियम, ठीक है। मैग्नीशियम इसमें एक्स्ट्रा है, ठीक है, तो ये ध्यान देना आप। मस्कोवाइट माइका, ठीक है, मस्कोवाइट का रासायनिक सूत्र क्या है, K S two A L three S I O two three, ठीक है। मस्कोविटा माइका के गुण इस प्रकार हैं, या फिर मस्कोवाइट माइका, ठीक है। क्या होता है, ये स्ट्रांग होता है, स्ट्रांग मतलब मजबूत होता है, ठीक है। साथ ही क्या होता है, हार्ड होता है, ये हार्ड होता है तथा कम लचीला होता है। ये कम लचीला का मतलब इसकी जो इलास्टिक प्रॉपर्टी है वो थोड़ी कम है। इलास्टिक का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को हम पकड़कर खींचे तो वो खींच जाए, अब ठीक है। अब लेकिन नॉर्मल इलास्टिक की तरह नहीं है कि खींचा तो बहुत ज्यादा खींच गया, है ना, वैसे वाला इलास्टिक नहीं है, थोड़ा कम इलास्टिक प्रॉपर्टी है इसमें, इलास्टिक है लेकिन थोड़ा कम है, ठीक है।
जैसे कि गीली मिट्टी होती है ना, गीली मिट्टी थोड़ी सी इलास्टिक होती है, यानी कि उसको दबाओ तो दब जाएगी, खींचो कैसे भी ढाल दो तो ढल जाएगी। उस तरह से ये है, कम लचीला होता है थोड़ा, ठीक है। कम लचीला किससे? दूसरे वाले जो माइका हैं उनसे, ठीक है। ये क्या होता है? रंगहीन होता है, कई बार रंगहीन फॉर्म में मिलता है, पीला भी होता है, रजत मतलब सिल्वर भी होता है, ठीक है, हरे रंग में भी उपलब्ध होता है, यानी कि इन कलर्स में ये उपलब्ध होता है। जो इसकी चट्टानें होती हैं वो इस इस कलर की होती हैं, ठीक। कहीं आप देखो आपके इलाके में कहीं चट्टानें अगर पहाड़ वगैरह हो, चट्टानें देखना, अगर हरे कलर की होगी तो क्या होगा, ये वाला माइका वो हो सकता है, ठीक है, पीली होगी ये वाला माइका हो सकता है वो, ठीक है। इसके विद्युत रोधी गुण अति उत्तम होते हैं, ठीक है, विद्युत रोधी गुण होते हैं इसके बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। इसके विद्युत रोधी गुण दूसरे वालों से अच्छे होते हैं, दूसरे वालों के कंपैरिजन में। इसकी घर्षण प्रतिरोध, अब हमने पिछली क्लास में जो बच्चे रहे होंगे उन घर्षण प्रतिरोध पढ़ा था, ठीक है, घर्षण प्रतिरोध यानी कि अब्रेशन रेजिस्टेंस, ये पढ़ा था ना हमने। अब्रेशन रेजिस्टेंस क्या होता है कि कोई भी इंसुलेटिंग मटेरियल या फिर कोई भी मटेरियल को जब हम हैंडल कर रहे हैं तो उसमें क्या वो घिसने, उसमें घर्षण हो सकते हैं, वो घिसने से उसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब हो सकती है, है ना, घिसने से उसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब हो सकती है। जैसे कि कम्यूटेटर में होता है ना, कम्यूटेटर्स में क्या होते हैं, अलग अलग सेगमेंट होते हैं, कॉपर के सेगमेंट, उनके बीच में इंसुलेशन लगा होता है। इंसुलेशन किसका होता है, माइका का। इसके ऊपर क्या ब्रश घिसते रहते हैं, जैसे ये माइका है मान लो, तो ये क्या इंसुलेटर है, अब इसके ऊपर क्या है, ब्रश घिसेगा, भाई ब्रश तो घिसता ही है, तो ब्रश रखा है वो इसके ऊपर घिसेगा। अगर ब्रश इसके ऊपर घिस रहा है, इसकी जो एब्रेशन रेजिस्टेंस है वो कम है, यानी कि घर्षण प्रतिरोध इसका कम है, तो क्या होगा, घिसने से इसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब हो जाएगी। इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब हो गई तो ये सारे सेगमेंट जो इंसुलेट थे उनके बीच का इंसुलेशन भी खराब हो जाएगा, है ना। तो ये था एब्रेशन रेजिस्टेंस, यानी कि घर्षण से अगर होने वाले डैमेज के खिलाफ रेजिस्टेंस, ठीक है, घर्षण से होने वाले डैमेज के खिलाफ रेजिस्टेंस, डैमेज क्या, इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी डैमेज होने का जो खतरा है उसके खिलाफ रेजिस्टेंस जो होता है वो एब्रेशन रेजिस्टेंस बोलते हैं, या फिर घर्षण प्रतिरोध, घर्षण के खिलाफ प्रतिरोध। इसका जो घर्षण के खिलाफ प्रतिरोध है वो उच्च है, यानी कि घर्षण होने से इसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी उतनी प्रभावित नहीं होती जितनी अन्य की होती है, ठीक है। अन्य यानी कि अन्य इंसुलेटर की प्रॉपर्टी जितनी खराब हो सकती है घर्षण से, इसकी उतनी नहीं होती। इस पर केमिकल्स, ठीक है, इस पर केमिकल्स एसिड एल्काइन यानी कि अम्ल या क्षार, इनका कोई प्रभाव नहीं होता, ठीक है। केमिकल इसको प्रभावित नहीं कर सकते, केमिकल अगर इसमें डाल दिया तो इसमें कोई इफेक्ट नहीं आएगा, इसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी में कोई इफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। मस्कोवाइट अभ्रक के अनुप्रयोग क्या है, यानी कि इसकी एप्लीकेशंस कहाँ पर कहाँ पर है, मस्कोवाइट माइका के। मस्कोवाइट माइका कहाँ पर चाहिए? अब जहाँ पर इसकी क्या है, मैंने क्या बताया, उच्च इंसुलेटिंग शक्ति है, ठीक है, विद्युत रोधिता, विद्युत रोधी गुण बहुत अच्छे हैं इसके, ठीक है, सबसे ज्यादा विद्युत रोधी गुण है इसमें और माइकास के मुकाबले, ठीक है। तो उच्च विद्युत रोधक जहाँ पर चाहिए, उच्च विद्युत रोधक जहाँ पर चाहिए वहाँ पर हम इनको यूज करते हैं, ठीक, जहाँ पर उच्च विद्युत रोधक चाहिए। और उच्च परावैद्युत सामर्थ्य के कारण संधारित्रों में, अब इनकी जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है वो भी अच्छी होती है, ठीक है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो होता है वो भी अच्छा होता है इनका, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट यानी कि परावैद्युत नियतांक। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऊँचा होने का मतलब भाई सी इक्वल टू क्या होता है, epsilon A upon D. Epsilon क्या होता है, यही तो होता है परमिटिविटी या फिर डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो ये जितना ज्यादा होगा उतना कैपेसिटेंस ज्यादा होगा, एप्सिलॉन जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा कैपेसिटेंस होगा, ठीक है। तो इसका जो परमिटिविटी होती है या फिर डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो इसका होता है वो बहुत अच्छा होता है, इसलिए इसको कहाँ यूज करते हैं, संधारित्र बनाने में या फिर कैपेसिटर बनाने में, ठीक है, कैपेसिटर, कैपेसिटर बनाने में यूज होता है। क्यों? क्योंकि इसका जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो अच्छा होता है, ठीक है। उच्च घर्षण प्रतिरोध, अब इसका जो एब्रेशन रेजिस्टेंस होता है यानी कि घर्षण के खिलाफ प्रतिरोध होता है, यानी कि घर्षण होने से अगर इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब होती है उसके अगेंस्ट इसका प्रतिरोध है, इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब नहीं होती इसकी, ठीक है। उच्च घर्षण प्रतिरोध होने के कारण कम्यूटेटर बनाने में, ठीक है, अब जो कम्यूटेटर के बीच में माइका लगी होती है ना, आज तक कम्यूटेटर के बीच में जो माइका लगी होती है वो कौन सी है, वो मस्कोविटा वाली है, ठीक है, मस्कोविटा माइका है। उस माइका का नाम क्या है, मस्कोविटा माइका या फिर मस्कोवाइट माइका, ठीक है। तो अनुप्रयोग कहाँ कहाँ हो गए, एक तो हाई डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होने की वजह से संधारित्रों में हो गया, ठीक है, हाई डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ या फिर हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस होने से जहाँ पर हमें हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस चाहिए होगा वहाँ पर यूज होगा। साथ ही इसका उच्च घर्षण प्रतिरोध होने के कारण कम्यूटेटर में भी यूज होता है, ठीक है। कम्यूटेटर में ब्रश घिसता है ना, घिसने से उसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब हो सकती है, लेकिन क्योंकि हमने वो माइका ही ऐसा लगाया है घिसने से उसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी खराब नहीं होती, ठीक है। तो वो माइका कौन सा है, मस्कोवाइट, ठीक। दूसरा माइका का जो फॉर्म है वो क्या है, फ्लोगोपाइट, ठीक है, फ्लोगोपाइट माइका, ठीक। फ्लोगोपाइट माइका का रासायनिक संगठन क्या है, रासायनिक सूत्र क्या है, K H M G F eight M G aluminium S I O four three, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। अब यहाँ पर क्या है, मैग्नीज है, मैग्नीशियम है, ठीक है। मैग्नीज और मैग्नीशियम में फर्क क्या है, मैग्नीज क्या होता है, एम एन ठीक है? और ये क्या है? मैग्नी एम जी तो ये मैग्नीशियम है, ठीक है? अब क्योंकि इसमें मैग्नीशियम है तो इसे क्या बोलते हैं? इसे मैग्नीशियम अभ्रक भी बोलते हैं। इसे मैग्नीशियम अभ्रक भी बोलते हैं या फिर मैग्नीशियम माइका भी, ठीक है? फ्लोगोपाइट को। फ्लोगोपाइट माइका के गुण क्या क्या हैं? फ्लोगोमाइक फ्लोगोपाइट माइका है, इसके गुण क्या क्या हैं? ठीक है? ये पीले रंग का भी हो सकता है, हरे रंग का भी हो सकता है, सुरही रंग में भी हो सकता है, ठीक है? अलग अलग रंग में हो सकता है, ठीक? ये अलग अलग रंग में भी मिल सकता है हमें, ठीक है? यह अधिक संरचना संरचनात्मक स्थायित्व रखती है, यानी कि इसका जो संरचना कंस्ट्रक्शन जो है, इसका जो कंस्ट्रक्शनल स्थायित्व है, स्टेबिलिटी है, वो अच्छी है, ठीक है? यानी कि ये जिस जिस अवस्था में है उस अवस्था में रहता है, ठीक है? संरचनात्मक स्थायित्व अच्छा है, ठीक है? लेकिन पहले वाले के मुकाबले, मस्कोवाइट के मुकाबले ये क्या है? कम हार्ड है, ठीक है? थोड़ा कम हार्ड होता है, ठीक है? और क्योंकि कम हार्ड है इसलिए अधिक लचीलापन, यानी कि थोड़ा अधिक इलास्टिक होता है, यानी कि उसको तो हम अगर खींचते तो उतना नहीं खींचता, इसको खींचते तो उससे थोड़ा अधिक खींचता है, यानी कि बहुत ज्यादा भी नहीं, उससे ज्यादा, उससे अधिक खींचता है, यानी कि पहले वाले से क्या है, अधिक लचीलापन रखता है, अधिक इलास्टिक जो है रखता है, इसीलिए इसको कम्यूटेटर में यूज नहीं करते, ठीक है। और क्या, अल्केलाइन के लिए प्रतिरोध अधिक है, यानी कि क्षारों के लिए प्रतिरोध इसमें ज्यादा होता है, लेकिन अम्लों के लिए प्रतिरोध थोड़ा कम होता है, यानी कि अम्ल से ये थोड़ा ज्यादा इफेक्ट हो सकता है, क्षारों से उतना नहीं होता, लेकिन अम्लों से इफेक्ट हो सकता है, ठीक, अम्लों से इफेक्ट हो सकता है। इफेक्ट का मतलब यह है कि इसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी थोड़ा घट सकती है अम्लों, अम्लों को डालने से, ठीक। मस्कोवाइट अभ्रक से इनके विद्युत रोधी गुण, यानी कि जो मस्कोवाइट वाला जो था उससे इसका विद्युत रोधी गुण जो है थोड़ा कम है, निम्न का मतलब थोड़ा प्रॉपर्टी कम है, यानी कि इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज हैं वो मस्कोवाइट की बहुत अच्छी हैं, इसकी थोड़ी कम है उससे, ऐसा नहीं कि खत्म ही है, उससे थोड़ी कम है, ठीक। इसका तापीय स्थायित्व, तापीय स्थायित्व मस्कोवाइट अभ्रक से अधिक है। अब तापीय थर्मल स्टेबिलिटी यानी कि थर्मल स्टेबिलिटी, थर्मल स्टेबिलिटी अच्छी है इसकी। थर्मल स्टेबिलिटी का मतलब यह है कि तापमान बढ़ा दो तो इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी इसकी बची रहती है, ठीक है। पहले वाले में अगर तापमान बढ़ाओ तो इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी डैमेज हो सकती है, लेकिन इसका क्या है, थर्मल स्टेबिलिटी अच्छी है, यानी कि थर्मली स्टेबल है। तापमान बढ़ाने या घटाने पर इसके जो विद्युत इंसुलेटिंग रेजिस्टेंस है या इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज है उन पर उतना इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। यानी कि मस्कोवाइट से अच्छी है इसकी थर्मल स्टेबिलिटी, ठीक है। अब यही उसको थोड़ा अलग बनाता है मस्कोवाइट से, फ्लोगोपाइट को थोड़ा सा अलग बनाता है क्या, थर्मल स्टेबिलिटी। देखो इसके अनुप्रयोग कहाँ कहाँ एप्लीकेशन क्या है। फ्लोगोपाइट अभ्रक का प्रयोग वहीं होता है जहाँ तापीय स्थायित्व अधिक चाहिए होता है, ठीक। अब इसका उपयोग कहाँ हो रहा है, जहां पर हमें ताप तापीय स्थायित्व अधिक चाहिए। तापीय स्थायित्व का मतलब कि थर्मल स्टेबिलिटी जहां पर अधिक चाहिए, यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने पर उतना इसके जो टेम्परेचर बढ़ाने पर इसकी जो इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज हैं वो इतनी इफेक्टिव, उन पर इतना प्रभाव नहीं पड़ता, ठीक है। तो जहां भी हमें तापीय स्थायित्व अधिक चाहिए होगा, थर्मल स्टेबिलिटी अधिक चाहिए होगी, तापमान के द्वारा हमें परिवर्तन नहीं चाहिए, तापमान के बढ़ने या घटने से इसके इंसुलेशन रेजिस्टेंस, इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी पे प्रभाव ना पड़े, वहां उन उपयोगों में हम यूज करते हैं, ठीक है। उन उपयोगों में हम इसे यूज करते हैं। जैसे कि कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं, एक तो स्त्री, ठीक है, स्त्री मतलब स्त्री नहीं, ठीक है, स्त्री मतलब प्रेस, जो प्रेस जो आयरन होती है ना, इलेक्ट्रिक आयरन, इलेक्ट्रिक आयरन क्या होती है, स्त्री बोलते हैं उसको हिंदी में, है ना। स्त्री का मतलब स्त्री नहीं, स्त्री, ठीक है। इलेक्ट्रिक आयरन में यूज हो सकता है। इलेक्ट्रिक आयरन में क्या होता है कि ऊपर तो इलेक्ट्रिक आयरन के अंदर जो नीचे वाला प्लेट होती है ना, उसके ऊपर माइका लगा होता है, ठीक है। कौन सा वाला माइका, ये वाला, ठीक है, फ्लोगोपाइट वाला माइका लगा होता है, और उसके ऊपर हीटिंग एलिमेंट होते हैं। तो हीटिंग एलिमेंट गर्म होते हैं, वो माइका को गर्म करते हैं, फिर माइका जो नीचे धातु की प्लेट होती है उसको गर्म करती है, फिर हम प्रयास कर लेते हैं, ठीक है। अगर डायरेक्ट हम करते, माइका नहीं होता वहां पे, और पहले ही हीटिंग एलिमेंट लगाया और उसके नीचे मेटल की प्लेट लगाई और प्रेस करने लग गए, तो झटका लगता, ठीक। अगर गलती से प्लेट में हाथ लग जाता तो फिर टाटा गुड बाय, खत्म, है ना। तो क्या लगता है वहां पे, इंसुलेशन लगता है पहले। पहले क्या है, हीटिंग एलिमेंट, उसके नीचे इंसुलेशन की परत, और वो इंसुलेशन की परत किसकी है, माइका की है। फिर लगती है प्लेट, माइका गर्म होता है, फिर प्लेट गर्म होती है और फिर प्रेस होती है। और वो क्यों लगाया हमने, वो वाला माइका क्यों यूज किया, दूसरा क्यों नहीं किया, क्योंकि ये थर्मली स्टेबल है, है ना, थर्मली स्टेबल है, यानी कि गर्म होने से इसकी जो प्रॉपर्टीज हैं, जो इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज हैं, वो खराब नहीं होती। थर्मली स्टेबल का मतलब अब, अब तो समझ ही गए होंगे, है ना। यानी कि तापमान बढ़ाने पर जो है इसकी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी उतनी प्रभावित नहीं होती जितनी औरों की होती है, इसलिए इसको यूज करते हैं चूल्हे में, ठीक है, और तवे बनाने में, हॉट पेन जो होते हैं, टोस्ट टोस्टर बनाने में, यहाँ यहाँ ये उपयोग होते हैं, ठीक है। जहाँ पर भी क्या है, हमें थर्मल स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक, तापीय स्थायित्व चाहिए, वहां पर कौन सा, फ्लोगोपाइट।
हाँ राहुल गांधी वाले मैडी जी, हाँ ऐसी, अगर वहाँ पर इंसुलेशन नहीं लगा होगा तो एक हीटिंग एलिमेंट होगा जैसे, उसके नीचे फिर इंसुलेशन की परत होगी, तब जाके मेटल की प्लेट आती है। ये वाली परत हमने हटा दी इंसुलेटिंग मटेरियल की, तो ये वहाँ टच हो जाएगा। वो वहाँ पे हम क्या यूज करते हैं, ये वाला माइका। क्यों? क्योंकि इसकी थर्मल स्टेबिलिटी ज़्यादा है। थर्मल स्टेबिलिटी का मतलब अब तो समझ ही गए, ठीक है। अभी भी नहीं समझे तो कमेंट बॉक्स में लिख दो, फिर से समझा दूंगा, ठीक। अब इनका एक चार्ट देख लो। जो बच्चे कोर्स का टेंशन ले रहे हैं कि कोर्स पूरा नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो कोर्स पूरा होने का आप टेंशन ना लो, जितना आपको कराया जाए कम से कम उसको पूरा पक्का कर लो, पूरा मजबूत कर लो, ठीक है, पूरा मजबूत कर लो। और हमेशा सिर्फ ये नहीं कि ऑनलाइन क्लास में आए तो हमारा काम हो जाएगा, हमेशा क्या है, अपना प्रैक्टिस, अपना अलग से सेल्फ स्टडी भी करो, है ना। ऑनलाइन क्लास देख के इतना आपका भला नहीं होगा। अच्छा है ऑनलाइन क्लास आपके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए है, है ना, लेकिन प्रैक्टिस तो आपको खुद ही करनी पड़ेगी, कॉपी में लिखना तो आपको खुद ही पड़ेगा, एग्जाम में जाके आपको खुद ही लिखना पड़ेगा, हम तो जाएंगे नहीं वहां पर। तो उसके लिए क्या है, आपको घर पे बैठ के यानी कि सेल्फ स्टडी भी करनी होगी, खुद से प्रयास करना होगा, खुद से लिखना होगा, तब जाके ही आपका अच्छे परसेंटेज आएगी। ऑनलाइन क्लास के भरोसे, ऑनलाइन क्लास के भरोसे नहीं बैठना पूरा कि ना पूरा सर ही पढ़ाएंगे, पूरा सर ही करेंगे, ऐसा नहीं। यहाँ पर सिर्फ आपके कॉन्सेप्ट क्लियर किए जा सकते हैं, है ना। बुक्स में क्या होता है, बुक्स में सीधा लिख दिया जाता है, कॉन्सेप्ट नहीं बताया जाता, ठीक है। सीधा लिख देंगे थर्मल स्टेबिलिटी हाई होती है, थर्मल स्टेबिलिटी है क्या, वो समझ नहीं आएगा, वो कॉन्सेप्ट आपके यहाँ पर क्लियर कर दिए जाते हैं, ठीक। बाकी आपको अपने से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी, अगर हम यहाँ पर आपको एक घंटे पढ़ा रहे हैं तो आपको खुद से खुद से दो घंटे देने पड़ेंगे, ठीक है। जो हमने पढ़ा है उसको भी रिवाइज करो और अलग से एक्स्ट्रा भी पढ़ो, ठीक है। तो कोर्स पूरा होने का ना होने का टेंशन ना लो आप, सिर्फ पढ़ते जाओ, जितना यहाँ पर पढ़ा है उसको तो पढ़ो ही पढ़ो, उसको तो रिवाइज करो ही करो, और साथ ही जो आपने पहले पढ़ा है उसको भी रिवाइज करो, ठीक। अब देखो इनकी अलग अलग चार्ट देख लो, ये ये प्रॉपर्टीज लिखी है, ठीक है। ये कौन सा है, मस्कोवाइट टाइप की है, ये फ्लोगोपाइट की है, ठीक है। ये मस्कोवाइट की है और ये फ्लोगोपाइट की है, ठीक है। ये भी अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। प्रॉपर्टीज सभी को दिख रही है यहाँ पे, सभी को दिख रही होंगी, ठीक है। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट देखो, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट मस्कोवाइट टाइप का ज्यादा है, ठीक है, मस्कोवाइट टाइप का ज्यादा है डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो इसको हमने कहाँ यूज किया, कैपेसिटर बनाने में, क्योंकि जितना डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होगा उतना अच्छा कैपेसिटर बनेगा, ठीक। इसलिए इसका प्रयोग कहाँ किया हमने, कैपेसिटर बनाने में, ठीक है। डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ देखो, अब डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी इसी की ज़्यादा है, ठीक है, इसीलिए हम इसको कहाँ यूज़ करते हैं, जहाँ पे हाई इंसुलेटिंग, हाई इंसुलेशन की हमें आवश्यकता हो, ठीक है, हाई इंसुलेशन मटेरियल की जहाँ पर आवश्यकता हो वहाँ पर इसे यूज़ कर सकते हैं। इसकी 80 केवी पर एम एम है और इसकी 60 केवी पर एम एम है, यानी कि एक एम एम का टुकड़ा लिया, अगर एक एम एम के इसका टुकड़ा लिया, उसके अक्रॉस वोल्टेज अप्लाई करी तो ये 80 केवी तक झेल सकता है, उसके बाद ब्रेकडाउन हो जाएगा, ठीक है। ये 60 केवी तक झेल सकता है, उसके बाद ब्रेकडाउन हो जाएगा, ठीक है। टेम्परेचर 20 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। थर्मल स्टेबिलिटी गुड है और इसकी ग्रेटर है। अब मैंने क्या कहा था कि ऐसा नहीं है कि थर्मल स्टेबिलिटी इसकी खत्म है, पहले वाले से कम है, ठीक है, इसकी ज्यादा है। फ्लोगोपाइट की थर्मल स्टेबिलिटी ज्यादा है, इसलिए इसे कहाँ यूज किया, जहां पर कि हमें ऐसा ऐसा इंसुलेशन चाहिए जो थर्मल से खराब ना हो, ठीक है, टेम्परेचर से ज्यादा इफेक्ट ना हो, राइट। इसकी थर्मल स्टेबिलिटी ग्रेटर है, इसलिए कहाँ यू प्रेस वगैरह में यूज किया हमने, ठीक है, यहाँ पर भी टेम्परेचर का इश्यू आया, ठीक। इसका मैक्सिमम वर्केबल टेम्परेचर कितना है, 500 से 600 डिग्री सेंटीग्रेड, और इसका कितना है, 800 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक। ये तो थर्मल स्टेबल है, ठीक है। इंसुलेशन एबिलिटीज की वेरी गुड है, इसकी थोड़ी कंपेरेटिवली पुअर है, क्योंकि इसकी वेरी गुड है इसलिए इनको वहाँ यूज करते हैं जहाँ पर हमें अच्छे इंसुलेटर की आवश्यकता होती है। इसकी थोड़ी कम है, यानी बिल्कुल खत्म नहीं है, इससे कम है, ठीक है। गुड एंड ग्रेट है ना, दोनों चीजें अलग है। एब्रेशन रेजिस्टेंस, ठीक है, एब्रेशन रेजिस्टेंस यानी कि घर्षण प्रतिरोध। घर्षण प्रतिरोध किसका है, मस्कोवाइट का, इसीलिए इसको कम्यूटेटर में यूज करते हैं क्योंकि वहां पर घर्षण ज्यादा होता है। इसकी भी हाई है, इसकी भी अच्छी है, लेकिन इसकी इससे ज्यादा अच्छी, ठीक है। हार्डनेस, हार्डनेस इसकी गुड है, गुड है, इसकी बेटर है, यानी कि ये ज्यादा हार्ड है। कौन सा, फ्लोगोपाइट वाला, ठीक है। Mechanical strength strong and tough, ठीक है, ये कितना है, स्ट्रॉन्ग एंड मोर टफ, ये थोड़ा और ज्यादा मैकेनिकल स्ट्रेंथ। फ्लेक्सिबिलिटी देखो, इसकी थोड़ी कम है, इसकी मोर है। फ्लेक्सिबल का मतलब लचीलापन ज्यादा है, ठीक है, लचीलापन का मतलब थोड़ा इलास्टिसिटी ज्यादा है, ठीक, फ्लोगोपाइट की, राइट। अब देखो डेंसिटी, डेंसिटी इसकी 3000 केजी पर क्यूबिक मीटर है या, और इसकी 27। डेंसिटी का मतलब ये है कि ये थोड़ा भारी है, ये वाला हैवी है, दूसरा वाला थोड़ा, ठीक है। कलर क्या है, ये कलरलेस भी है या फिर सिल्वरी भी है, चांदी कलर में भी हो सकता है, येलो भी हो सकता है, ग्रीन भी हो सकता है, ठीक है। जो दूसरे वाला वो क्या है, एक तो एम्बर कलर में है, ग्रे कलर में, येलो कलर में, ग्रीन कलर में, ठीक। सूटेबिलिटी क्या है, सूटेबिलिटी यानी कि कहाँ पर सूटेबल है, कौन सा, मस्कोवाइट वाला। तो मस्कोवाइट वाला सूटेबल कहाँ पर है, यहाँ पर हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस की ज़्यादा जरूरत है हमें, ठीक है, क्योंकि इसका इंसुलेशन रेजिस्टेंस वेरी गुड है, इसका थोड़ा कम है, तो इसलिए इसके ये सूटेबल कहाँ पर है, जहाँ पर इंसुलेशन रेजिस्टेंस हमें बहुत अच्छा चाहिए, ठीक है। जहाँ पर दूसरा वाला कहाँ पर सूटेबल है, जहाँ पर ग्रेटर थर्मल स्टेबिलिटी चाहिए, ठीक है, थर्मल स्टेबिलिटी जहाँ पर ग्रेटर चाहिए वहां पर फ्लोगोपाइट वाला, ठीक। एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ है कि कैपेसिटर में है, कम्यूटेटर में। कैपेसिटर में क्यों है? क्योंकि डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ज़्यादा है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ज़्यादा है, इसलिए क्या है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ज़्यादा है, इसलिए कहाँ, कैपेसिटर में यूज होता है। साथ ही हार्डनेस ज़्यादा है, ठीक है, हार्डनेस ज़्यादा है तो कहाँ पर यूज होगा, कम्यूटेटर में यूज होगा। हार्डनेस से मतलब जो इसकी जो इंसुलेशन एबिलिटीज है और एब्रेशन रेजिस्टेंस है वो अच्छा है, इसलिए कम्यूटेटर बनाने में यूज होता है, घर्षण प्रतिरोध ठीक है, ठीक है। तो ये कहाँ पर होता है, जहाँ टोस्टर, जहाँ पर भी हम गर्म कर रहे हैं किसी चीज़ को, ठीक है, टोस्टर में, हॉट प्लेट्स, ठीक है, डोमेस्टिक क्लॉथ आयरन, ठीक है, इस्त्री बनाने में, वहाँ पर भी ये यूज हो सकता है, राइट। सभी को समझ आया? किताब से तीस बार पढ़े हैं और समझ नहीं आया। हाँ तो यही तो मैं कह रहा हूँ, यही तो मैं कह रहा हूँ, जो बच्चे कह रहे हैं ना जल्दी पढ़ा दो, कोर्स पूरा कर दो, कोर्स खत्म कर दो, भाई कोर्स खत्म करना हो ना तो यहाँ पर किताब लाओ और किताब एक एक करके पढ़ दो, किताब आप एक पन्ने से पढ़ दो, कोर्स खत्म हो गया। लेकिन कोर्स खत्म करने के साथ साथ अगर किताबों के आधार पर हमें कोर्स खत्म करना होगा तो क्या होगा, नहीं हो पाएगा ना, समझ में नहीं आएगा। तो इसको क्या समझाना भी तो जरूरी है। किताबों में तो सीधा लिख दिया कि थर्मल स्टेबिलिटी ज़्यादा है, थर्मल स्टेबिलिटी है क्या, पता कैसे चलेगा, वो तो बताना चाहिए ना। आपके कॉन्सेप्ट जो क्लियर होंगे वो इसी से होंगे, जितने अच्छे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे उतना अच्छा आप वहाँ पे आंसर राइटिंग कर पाओगे, है ना। और कोर्स अगर पूरा करना है आपको बहुत जल्दी, आपको अपने से ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा। हमने जितना प्रयास किया है उससे दुगना प्रयास आपको करना, तभी आपका कोर्स कंप्लीट होगा, राइट। अगर यहाँ पर आपको एक घंटा पढ़ाया जा रहा है तो यही सब्जेक्ट दो घंटा आप पढ़ो, जो पढ़ाया उसको रिवाइज करो और एक्स्ट्रा भी पढ़ो, ठीक है। कोर्स एक आदमी से खत्म नहीं होगा, दोनों को पढ़ना पड़ेगा, राइट। चलो फिर आज दूसरे सर भी आ गए, आप देख रहे होंगे शेड्यूल लगा हुआ है आपका, दूसरे सर भी अपनी क्लास का वेट कर रहे हैं। अभी आपकी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की क्लास होने वाली है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की क्लास होने वाली है 3rd सेमेस्टर की, तो सभी बच्चे कहीं जाइएगा नहीं, ठीक है। इसी चैनल पर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स 3rd सेमेस्टर की क्लास आपकी होने वाली है, ठीक है। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है 3rd सेमेस्टर में, इसमें आपके परसेंटेज बनाने के बहुत अच्छे चांसेस रहते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में, राइट। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में और मटेरियल साइंस में, ठीक है। मटेरियल साइंस में लिखना ज़्यादा पड़ता है आपको, लिखना ज़्यादा पड़ता है, तो प्रैक्टिस करना लिखने की, तभी आंसर राइटिंग को प्रैक्टिस करना आप लिखने की। बाकी ये नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल पे, सभी बच्चे टेलीग्राम, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, ठीक है, ओके। तो बाकी जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट क्लास में देखते हैं।
आज तो एक ही क्वेश्चन हो पाया क्योंकि दो क्वेश्चन हो पाए आपके ना, क्योंकि समझाना भी है। अब देखो आगे जो है बहुत जल्दी जल्दी इनको कंप्लीट कर लेंगे हम, क्योंकि मुझे भी पता है आपका जो एग्जाम आने वाला है ना, तो जल्दी जल्दी इनको कंप्लीट कर लेंगे। इनके साथ साथ एक्स्ट्रा मटेरियल भी हम देख लेंगे, इंसुलेटिंग मटेरियल। ओके, तो आज की क्लास को फिर यहीं पे समाप्त करते हुए आपके आने वाले Semester Exams के लिए ऑल द।